हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल OnLiNe Guruji में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से आपकी स्कूल को जो राशि प्राप्त हुई है उसकी uc आपको शाला दर्पण पर अपडेट करनी है। वो किस तरीके से अपडेट करनी है और कैसे अपडेट करनी है, ये देखने के लिए आप शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को देखिए। तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ज्ञान संकल्प पोर्टल पर जो राशि आपको प्राप्त हुई है उसकी uc अपलोड करने का कल ही दिनांक तेईस दस दो हज़ार बीस को आदेश जारी हुआ है। वो आदेश कुछ इस तरीके से है दोस्तों। राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद की तरफ से आदेश जारी किया गया है, जिसमें लिखा हुआ है संस्था प्रधान समस्त राजकीय शिक्षक स्कूल शिक्षा विभाग राजस्थान। विषय है ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से विद्यालय को 2017-18 से 2019-20 तक S D M C oblique S M C खातों में हस्तांतरित की गई राशि का उपयोगिता प्रमाण पत्र यानी uc शाला दर्पण के माध्यम से अपलोड क्रम के क्रम में उपरोक्त विषय अंतर्गत लेखक की भामाशाह दानदाताओं द्वारा ज्ञान संकल्प पोर्टल पर राजकीय विद्यालयों हेतु डोनेट टू स्कूल श्रेणी के अंतर्गत ऑनलाइन ऑफलाइन राशि प्राप्त होती है, जो कि आपको ऑनलाइन खातों में हस्तांतरित की जाती है। उसकी uc आपको शाला दर्पण पे अपलोड करनी है। uc किस तरीके से आपको बनानी है और किस तरीके से आपको अपलोड करनी है, ये सब देखने के लिए दोस्तों हम अपने स्कूल के शाला दर्पण लॉगिन पे चलते हैं।
दोस्तों, ये हमारा स्कूल लॉगिन है। स्कूल लॉगिन में आपको सबसे पहले स्कूल टैब को ओपन करना है। स्कूल टैब में देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है ज्ञान संकल्प पोर्टल। तो इस ज्ञान संकल्प पोर्टल पे आपको क्लिक करना है। जो ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह के ऑप्शन आते हैं, donation detail from Gyan Sankalp portal, G S P current receive detail, S D M C verification for Gyan Sankalp portal, ऐसे कुछ। तो आपको जो सबसे पहला ऑप्शन है donation detail from Gyan Sankalp portal, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ईयर है और मंथ है। ईयर पे आप क्लिक करते हैं तो आपके पास 2016, 2017, 2018, 2019 और 2020 इन ईयर में जो जो राशि प्राप्त हुई है उसकी पूरी डिटेल आएगी। अगर आप ऑल को क्लिक करते हैं, ऑल को सिलेक्ट करते हैं तो फिर पूरी इन सभी सालों में आपके स्कूल में ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से जो राशि जमा हुई है वो सारी डिटेल शो यहाँ पर करेगा। तो हम एक बार ऑल सेलेक्ट करते हैं। मंथ में आपको ऑल सेलेक्ट रखना है और फिर आपको गो पे क्लिक करना है।
ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके सामने डिटेल आएगी। आपके ज्ञान संकल्प पोर्टल में आपको जिस जिस भामाशाहों ने आपको राशि डोनेट की है उनकी पूरी डिटेल आएगी। आपके स्कूल का नाम आएगा, डोनर का नेम आएगा, अमाउंट आएगी और उन्होंने कब आपको डोनेट की है, ये सारी डिटेल यहाँ पर आपके सामने प्रदर्शित होंगी।
ये डिटेल देखने के बाद में दोस्तों आपको फिर से स्कूल टैब पे क्लिक करना है और ज्ञान संकल्प पोर्टल पे जाना है। ज्ञान संकल्प पोर्टल पे देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक दूसरा ऑप्शन आ रहा है आगे की साइड में, GSP donation received school confirmation. ये दोस्तों जो पहले वाला ऑप्शन था donation detail from Gyan Sankalp portal, ये राशि डोनेट की गई है भामाशाहों के द्वारा आपकी स्कूल को, बट ये डायरेक्ट स्कूल के अकाउंट में नहीं आती, ये राज्य सरकार के अकाउंट में जाती है। राज्य सरकार फिर ये राशि आपके स्कूल के अकाउंट में हस्तांतरित करती है। तो जो भामाशाहों द्वारा आपके आपको जो राशि डोनेट की गई है वो सरकार के पास गई है और सरकार से आपके पास राशि आई है। अब आपको ये राशि मिलान करनी है कि दोनों राशि जो अभी आपने पहले जो राशि देखी है ज्ञान संकल्प पोर्टल पे भामाशाहों ने कितनी राशि दी है वो राशि, और राज्य सरकार द्वारा आपके अकाउंट में जो राशि डोनेट की गई है वो राशि, वो दोनों देखने के लिए आपको ये जो DSP sorry GSP donation received school confirmation इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जो ही दोस्तों आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपके पास ईयर और मंथ का ऑप्शन आ रहा है। आपको ईयर सेलेक्ट करनी है, ऑल ऑल ही रहने देते हैं हम, और इसके बाद मंथ ऑल ही रहेगा और आप गो पे क्लिक करेंगे। जो ही आप गो पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर टोटल अमाउंट दिखाएगा जो आपको राज्य सरकार द्वारा यहाँ पर जो भेजी गई है। टोटल जो राशि आपको ज्ञान संकल्प पोर्टल पे भामाशाहों द्वारा कितनी राशि प्राप्त हुई है और राज्य सरकार द्वारा आपको कितनी राशि यहाँ पर भेजी गई है, वो दोनों एक जैसी होनी चाहिए, दोनों समान होनी चाहिए। अगर दोनों राशि समान नहीं है तो आपको uc अपलोड नहीं करनी है, अगर दोनों राशि समान है तो ही आपको uc अपलोड करनी है। इसके बाद में दोस्तों आप अपनी बैंक डायरी जो है वो आप उसको प्रिंट करवा लीजिए और उसमें आपको डेट देखने की कौन सी डेट को राज्य सरकार द्वारा आपके अकाउंट में राशि जमा हुई है। वैसे तो ये डेट यहाँ पर दी हुई है, सेंड डेट लिखा हुआ है चार नवंबर 2019, बट आपके अकाउंट में ये जमा कब हुई है, कौन सी डेट को ये जमा हुई है, वो डेट यहाँ पर आपको डालनी है और इसको सेव कर देना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों लास्ट लास्ट में ऑप्शन है सेव बटन, सेव बैच, यहाँ पर आपको इसको सेव कर देना है। दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है ट्रांजैक्शन डिटेल, यहाँ पर क्लिक करके भी आप अपनी जो डोनेशन प्राप्त हुआ है जो एस भामाशाहों के द्वारा आपके ज्ञान संकल्प पोर्टल पर, वो भी आप डिटेल देख सकते हैं। ये इस तरीके से आपको इतने इतनी राशि और डोन अब भामाशाह का नाम, अमाउंट और ट्रांजैक्शन डेट, ये सारी चीज़ यहाँ पर दी गई है और स्टेटस में लिखा हुआ है सक्सेस। तो ये आप सीधा यहाँ से भी देख सकते हैं। टोटल जो राशि अमाउंट है वो यहाँ पर रेड कलर में प्रदर्शित हो रही है और यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा आपके पास जो अमाउंट भेजी गई है वो यहाँ पर भी रेड कलर में प्रदर्शित हो रही है। दोनों इक्वल हैं, इक्वल हैं तो आपको ये रिसीव डेट यहाँ पर अपडेट करनी है।
दोस्तों, जब आप पासबुक प्रिंट करवाते हैं और उसमें कोई डेट नहीं आ रही है कि जो भामाशाहों ने राज्य सरकार को राशि भेजी और राज्य सरकार ने आपके खाते में ट्रांसफ़र कर आपके खाते में ट्रांसफ़र की है और उस, लेकिन वो आपके खाते में अभी तक नहीं आई है, तो आप यहाँ पर देखिए इस आदेश में क्या लिखा हुआ है। बिंदु एक के द्वारा प्राप्त राशि में से विद्यालय को राज्य कार्यालय से दिनांक अनुसार हस्तांतरित राशि का विवरण देखकर बैंक पासबुक को अपडेट बनाएं तथा बैंक खाता विवरण से मिलान कर जिस दिनांक को राशि बैंक खाते में प्राप्त हुई है उस दिनांक को लिखकर आवश्यक रूप से अपडेट करें। हो सकता है राज्य सरकार से हस्तांतरित दिनांक एवं विद्यालय के खाते में प्राप्त होने के दिनांक में भिन्नता हो, अतः बैंक खाता मिलान करके विद्यालय के खाते में प्राप्त होने के दिनांक अपडेट करें। तथा बिंदु संख्या नीचे देखिए आप, यदि आपको बिंदु संख्या में राज्य स्तर से राशि हस्तांतरित की भी दिखा रही है और आपके खाते में प्राप्त नहीं हुई है तो आप बैंक पासबुक की फ़ोटो अपडेट करवाने के बाद में ये जो ईमेल आईडी दी गई है यहाँ पर, इस पर अपडेट करें। नीचे एक पॉइंट लिखा हुआ है, बिंदु संख्या दो के अनुसार हस्तांतरित राशि व बैंक खाते का मिलान नहीं होने की स्थिति में uc अपलोड करने की प्रक्रिया में भाग नहीं लें। मिलान होने के बाद में आपको uc अपलोड करनी है। तो अब आगे देखते हैं हमें uc किस तरीके से बनानी है और किस तरीके से हमें अपलोड करनी है। इसके लिए आप फिर से आपको स्कूल टैब में जाना है। स्कूल टैब में फिर आपको ज्ञान संकल्प पोर्टल और ज्ञान संकल्प पोर्टल पे यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये नीचे ऑप्शन दिया गया है जीएसपी अमाउंट एक्सपेंडिचर एंट्री, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शन खुल के आएंगे। यहाँ पर आपके पास जो टोटल राशि रिसीव है वो यहाँ पर दिखाएगा और नीचे आपको ये राशि आपने कब कब खर्च की है, किस किस तरीके से किस में खर्च की है, वो राशि डिटेल आपको यहाँ पर भरनी है। यहाँ पर एक्सपेंडिचर डेट यानी खर्च की आपने ये राशि कब खर्च की गई उसकी दिनांक यहाँ पर लिखनी है और कौन से हेड से आपने, तो हेड में आपको ये एक ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है, डोनेट टू ए स्कूल। सब हेड में कुछ नहीं आएगा। इंटर अमाउंट आपको अमाउंट बतानी है, कौन सी कितनी राशि आपने यहाँ पर खर्च की गई है। और खर्च करने के बाद में यहाँ पर आपको दोस्तों नीचे सबमिट है, सबमिट कर देना। उपयोगिता प्रमाण पत्र अपलोड करने के कुछ चरण दिए गए, इनको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। देखिए पहले क्या लिखा हुआ है, विद्यालय राज्य स्तर से हस्तांतरित राशि व विद्यालय खाते में प्राप्त राशि का मिलान करना। दूसरा है प्राप्त राशि में से दिनांक व मदवार वाउचर विवरण सहित खर्चांकित करना। तीसरा है वर्ष अनुसार प्राप्त राशि व मदवार खर्च का विवरण डाउनलोड करना। अपने खातों से जांच कर सुनिश्चित होना और आवश्यकता होने पर संशोधन करना और पुनः जांच करना। एक वर्ष के लिए uc फाइल डाउनलोड करना। कैशियर व संस्था प्रधान के हस्ताक्षर करवाकर पीडीएफ फाइल अपलोड करना और हस्ताक्षरित कॉपी ब्लॉक ब्लॉक कार्यालय में भिजवाना। ब्लॉक कार्यालय से शाला दर्पण लॉगिन पर हस्ताक्षरित कॉपी का डाटा मिलान कर वेरीफाई करना। नीचे नोट दिया हुआ है, प्रथम बार में वर्ष वित्तीय 2017-18 की uc अपलोड करने की प्रक्रिया करें। एक वर्ष की uc अपलोड होने के पश्चात ही अगली uc की प्रक्रिया में भाग लें, क्योंकि प्रथम वर्ष की शेष राशि ही अगले वर्ष की प्रारंभिक राशि ओपनिंग बैलेंस के रूप में उपयोग होगी।
दोस्तों, आदेश के बिंदु संख्या तीन के अनुसार सर्वप्रथम आपको वर्ष 2017-18 में डोनेट टू ए स्कूल के अंतर्गत खर्च की गई राशि का दिनांक अनुसार खर्च सहित अंकित करना। यदि एक चेक से अनेक वाउचर मद में खर्चा किया गया है अर्थात कई प्रकार के कार्यों का एक साथ पेमेंट किया गया है तो एक साथ जोड़कर अंकित करें और सबमिट बटन पर क्लिक करके। दोस्तों, आदेश के बिन पॉइंट नंबर चार में लिखा हुआ है कि सबमिट करने पर कुल राशि का मदवार खर्चा करें। खर्च का प्रकार, वाउचर, ऑर्डर नंबर जिनके विरुद्ध भुगतान किया गया है, ऑर्डर दिनांक तथा राशि का इंदराज करके आपको ऐड बटन पर क्लिक करना है। ऐड बटन पर क्लिक करने पर ये सेव हो जाएगा तथा प्रत्येक वाउचर व ऑर्डर के लिए एक पंक्ति में डाटा इंदराज हो जाएगा। गलती होने की स्थिति में आप एक्शन वाले कॉलम में जो क्रॉस का बटन है उस पर क्लिक करके आप इसको पुनः डिलीट कर सकते हैं और ये भरने के बाद में आपको सेव करना है। बिंदु संख्या चार में मदवार राशि का योग बिंदु संख्या तीन की राशि के समान होना चाहिए। समान होने पर ही ये सेव होगा, समान नहीं होने पर ये सेव नहीं होगा। और आदेश के बिंदु संख्या छः में लिखा हुआ है, बिंदु संख्या चार पाँच के माध्यम से वित्तीय वर्ष 2017-18 में डोनेट टू ए स्कूल के अंतर्गत किए गए सभी प्रकार के व्यय का विवरण अंकित करें और वर्ष 17-18 में डोनेट टू ए स्कूल के अंतर्गत किए गए व्यय का इंदराज होने के बाद uc बनाने, uc डाउनलोड कर चेक करने और हस्ताक्षर कर अपलोड करने की प्रक्रिया संधारित करें।
आपको पुनः
स्कूल टैब में ज्ञान संकल्प पोर्टल पर जाके और जो सबसे नीचे नीचे जो लिंक दी हुई है जीएसपी अमाउंट uc जनरेशन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है uc जनरेट करने के लिए। आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा जिसमें आपको फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करनी है, जो सबसे पहले आपको सत्रह अठारह सेलेक्ट करनी है और उसके बाद में क्वार्टर, तो आपको ऑल क्वार्टर सेलेक्ट करने हैं और क्वार्टर पर सेलेक्ट करने के बाद में आपको गो बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, नेक्स्ट पेज में आपके सामने uc प्रारूप जो बिंदु संख्या आठ के अनुसार जनरेट होने के उपरांत प्राप्त होगा, दाईं ओर उपलब्ध प्रिंट बटन की सहायता से इसको प्रिंट करें। संस्था प्रधान रिकॉर्ड से जांच कर क्रमांक व दिनांक लिखकर हस्ताक्षर करें और डीडीओ की सील लगाकर पीडीएफ बनावे। पीडीएफ बनाने के बाद में आपको नेक्स्ट पेज में यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है दोस्तों चूज फाइल, तो ये जो पीडीएफ बनाई है ये आपको सिलेक्ट करके यहाँ पर और इसको अपलोड करनी है। अपलोड होने के बाद में दोस्तों सक्सेसफुली का मैसेज डिस्प्ले होगा तथा स्टेटस कॉलम में file uploaded and pending at CBO प्रदर्शित होगा। संस्था प्रधान उपरोक्त प्रक्रिया पूर्ण करके उपयोगिता प्रमाण पत्र uc की हार्ड कॉपी अपने संबंधित ब्लॉक कार्यालय में भेजें, जिससे ब्लॉक कार्यालय uc का ऑनलाइन डाटा से जांच कर ऑनलाइन वेरीफाई कर सके। धन्यवाद दोस्तों। इस तरीके से आपको SDMC SMC के खातों में ज्ञान संकल्प पोर्टल के माध्यम से जो राशि प्राप्त हुई है उसकी uc आपको अपलोड करनी है। धन्यवाद।
दोस्तों, अभी तक आपने ज्ञान संकल्प पोर्टल पे अपने स्कूल के एसएमसी अकाउंट का वेरिफिकेशन नहीं करवाया है तो सबसे पहले वो ही करवाएं। अगर आपको ज्ञान संकल्प पोर्टल पे वेरिफिकेशन करवाने में किसी भी तरह की समस्या है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। इसी एजुकेशन से रिलेटेड इस प्रकार की आप वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।